आज मैं आप सभी लोगों के लिए चूरे की नमकीन बनाने जा रही हूँ, जिसे आप बहुत ही कम टाइम में बनाकर खा सकते हैं। और आप इसे 10 से 15 दिनों के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। अब पैन में लिया है घी और घी को मेल्ट हो जाने के बाद मैं इसमें डालूँगी मूंगफली के दाने। अब स्लो फ्लेम पर लगभग तीन से चार मिनट के लिए इन्हें रोस्ट करूँगी ताकि ये अंदर तक अच्छी तरह से फ्राई हो जाएँ। अब इनका हल्का सा कलर चेंज हो गया है और दाने चटकने लगे हैं। तो अब मैं इन्हें निकाल लूँगी एक प्लेट में। आप चाहें तो इसे रोस्ट करते समय इसमें मखाने और काजू भी मिक्स करके डाल सकते हैं। तो अब मैंने इन्हें निकाल लिया है और उसी पैन में तड़के के लिए लिया है जीरा, सूखी लाल मिर्च कटी हुई और इसे चलाने के बाद मैं इसमें डालूँगी चूरा। ये पतले वाले चूरे हैं जिन्हें आप दिवाली या फिर भैया दूज में यूज करते हैं। दो से तीन चुटकी डाली है हल्दी, इससे इसका कलर देखने में अच्छा लगता है। टेस्ट के हिसाब से डाला है सादा नमक। आप चाहें तो इसमें काला नमक भी मिक्स करके डाल सकते हैं। और इसे स्लो फ्लेम पर ही रोस्ट करूँगी। इसे रोस्ट करते समय फ्लेम को आप स्लो ही रखें ताकि चूरे पैन में चिपके नहीं और जले नहीं। अब आप देख सकते हैं कि चूरे रोस्ट हो गए हैं। तो अब मैं इसमें डालूँगी मूंगफली के दाने रोस्ट किए हुए और इन्हें मिक्स करते हुए चलाऊँगी। इसे रोस्ट करते समय आप बराबर से इसी तरह से बीच-बीच में चलाते रहें ताकि चूरे जले नहीं।
अब आप देख सकते हैं कि Chure Ki Namkeen बनकर तैयार है। तो फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है और ठंडी होने के बाद मैं इसे निकालूंगी इस प्लेट में। आप भी इस रेसिपी को एक बार इस तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई करें। ये नमकीन खाने में टेस्टी होती है और बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाती है। और अगर आप इसे स्टोर करके रखना चाहते हैं तो ठंडी होने के बाद आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख सकते हैं और 10 से 15 दिनों के लिए स्टोर करके इसे खा सकते हैं। अब गार्निशिंग के लिए ली है हरी मिर्च। आप चाहें तो इसे चाय के साथ में या फिर ऐसे भी बनाकर खा सकते हैं। और अब आप देख सकते हैं कि ये नमकीन कैसी बनी है। अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।